पुरुषार्थ, अगर पुरुष हो तो पुरुषार्थ करो और महिला हो तो मेहनत करो। सब बोलो, आगे बढ़ने का मिशन। पुरुष हो तो पुरुषार्थ करो और महिला हो तो मेहनत करो। अगर पुरुष हो तो बिना पुरुषार्थ किए खाओ मत। चाहे आपकी उम्र आठ साल की है, चाहे अस्सी साल की है, आठ साल की भी अगर उम्र है तो मैं बच्चों से भी कहूंगा, बच्चों कोई ना कोई घर के लिए आहुति जरूर दो, मेहनत जरूर करो, बिना अपनी ओर से सेक्रीफाइस किए घर में रोटी मत खाओ। विदेशों से सीखो, वहां पर दसवीं क्लास के बाद में किसी भी बच्चे को पढ़ाई करने के लिए आगे मम्मी पापा खर्चा नहीं देते। पूरे विश्व का यही तरीका है कि दसवीं के बाद अगर पढ़ाई करनी है तो अपने से छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए जाओ और उससे जो पैसा मिलता है उससे अपनी पढ़ाई की व्यवस्था करो। हमारे भारत में लोग एमबीए भी माँ बाप के भरोसे, एलएलबी भी माँ बाप के भरोसे, अरे लास्ट तक तक चूषण करते रहते हैं। लास्ट तक हम उनको उनको हम लोग सब लास्ट तक हम उनका माल लूटते रहते हैं। गजब की बात, पढ़ाई भी उनके भरोसे, लोग बेटे शादी भी उनके भरोसे हैं, शादी भी उनके भरोसे, दहेज भी उनके भरोसे, गहने चढ़ाना भी उनके भरोसे, और टाबर पैदा करना भी उनके भरोसे, और मायरा भरना भी उनके भरोसे। तो तेरे भरोसे क्या है भाई? फिर अपने अपने पुरुषार्थ को जगाओ। दसवीं अगर पढ़ चुके हो तो मम्मी पापा से कहो, पापा आपको हमारे लिए जितना करना था आपने कर लिया, अब इन पाँवों में इतना दम हो गया है कि अब हम अपनी गाड़ी खींच सकते हैं। और जिस दिन आप एलएलबी करके नौकरी कर लो, उस दिन पापा से आकर कह देना, पापा आपको जितनी मेहनत करनी थी कर ली, आपने ज़िंदगी भर हमारे लिए मेहनत की, अब हम आपके लिए मेहनत करेंगे। आपने हमें सुख दिया, अब हम आपको सुख देंगे। हमारा कल जो बीता था वो आपकी वजह से था, और हमारा आपका जो आने वाला कल होगा वो हमारी वजह से बीतेगा। अगर हमने हमारा कल उनको दे दिया, माँ बाप सुखी हो गए, क्योंकि उन्होंने ही अपना कल कभी हमें अपने लिए समर्पित किया था। ऐ मेरे भाई बहनों, मैं पुरुषार्थ पर जोर दूंगा, मैं इस बात के लिए जोर दूंगा, मेहनत जरूर करो। हम भी मेहनत करते हैं, आप भी मेहनत करो। हम समाज में ज़रूर रहते हैं, समाज में किसी की दो रोटी ज़रूर खाते हैं, पर मैं बिना संकोच के ये बात कहूँगा, हम समाज की दो रोटी तभी खाते हैं जब उससे बीस गुना वापस लौटाने की हमें ताकत हो। हम धर्मादा नहीं खाते, हम संत बन गए तब भी हम धर्मादा नहीं खाते हैं, हम फोकट की रोटी नहीं खाते, हम उससे बीस गुना लौटाने की अपने भीतर ताकत बटोर चुके हैं, इसलिए हम समाज की दो रोटी खाते हैं। ये ऋण हम बहुत भारी पड़ता है, ये धर्म का ऋण बहुत भारी पड़ता है। अगर हमने बिना कुछ लौटाए अगर समाज की दो रोटी खा ली तो हमें अगले जन्म में बैल बन करके वापस चुकाना पड़ेगा।
हम मेहनत करते हैं। मैं कहता हूं आप भी मेहनत करो। दादी साहब हैं, आपकी उम्र आपको लगता है 80 साल की हो गई, अब आप कुछ नहीं कर सकते। मैं कहता हूं मेहनत करो, और कुछ नहीं तो बहू से कहो बेटा सब्जी मने लाने दे दे, सब्जी सुधारण को काम मैं कर दूं। बेटा एक काम कर, कपड़ा तू धो ले, समेटन को काम मैं कर दूं। अपनी ओर से अपनी बॉडी को हमेशा लगाए हुए रखोगे, हैं, अपने आप को हमेशा लगाए हुए रहोगे तो ये बॉडी भी ठीक रहेगी, चलती रहेगी। ध्यान रखना भाई बहनों, अगर इस बॉडी को काम में लेते रहोगे ना तो 90 साल की उम्र तक भी आपको शतायु भव का आशीर्वाद चाहिए। वरना 60 साल की उम्र में कोई मोटा, कोई पाडा, कोई जाडा, कोई लाडा, उठी जानी है, बैठी जानी है, दुखे कमर दुखे, माथा दुखे, गोडा दुखे, ऐसी दुखती काया को लेकर जीने के बजाय तो आज शाम का सूर्यास्त हो उससे पहले ही राम नाम सत्य है। जियो तो ऐसे जियो कि हम एक्टिव होकर के जिए। हमारी ज़िंदगी 90 साल तक भी, जब तक हमारी सांस चल रही है तब तक हमारी ज़िंदगी चलनी चाहिए। और ज़िंदगी को चलाने के लिए अपने हाथ पाँवों को चलाते रहो, पुरुषार्थ करो, अपने आप को देखो। हाथ दोनों आगे बढ़ाकर बोलो तो मैं पुरुषार्थशील हूँ। क्या हूँ मैं? मैं पुरुषार्थशील हूँ। वापस दोबारा बोलो तो मैं क्या हूँ? मैं पुरुषार्थशील हूँ। जो ढीले ढाले पड़ गए वो भी अपने आप को जगाओ और अपने आप से कहो मैं पुरुषार्थशील हूँ। जो ढीले पड़े ना, थोड़ी कमर सीधी करके बोलो तो मैं पुरुषार्थशील हूँ। कौन सा हूँ मैं? पुरुषार्थशील हूँ। निकम्मी जिंदगी मत जियो, फोगट की मत खाओ, भले ही मम्मी पापा दादा दादी कितना भी कमा चुके हों, पर अपने आप को अंतिम सांस तक एक्टिव रखो। ऐसे जियो कि जब ऊपर जाने की वेला हो तो अस्पताल में पड़े रहकर सुइयां खा खा करके न जाना पड़े, चलते फिरते ही। और आप बाहर जाकर बोलेंगे अरे पता भी नहीं चला मम्मी कहाँ, अभी तो बोल रही थी कि बेटा तू सुखी रहना, तू अच्छा रहना, तू ये करना वो करना, और अचानक मम्मी ने कहा बेटा थोड़ा बैठ तो मैं तेरी गोद में अपना माथा रखती हूँ, और उसने माथा रखा और, और पंछी उड़ गया। ऐसे ऐसे खिलखिलाती जिंदगी जियो, ऐसे एक्टिव जिंदगी जियो कि चलते फिरते जियो और चलते फिरते ऊपर चले जाओ। मैं पुरुषार्थी बनने के लिए प्रेरणा दूंगा। आदिनाथ भगवान ने कभी हमें असी मसी कृषि की शिक्षा देकर हम सब लोगों को लेखन करना भी सिखाया, किसान बनना भी सिखाया, शस्त्र बनाना भी सिखाया, देश की रक्षा करना भी सिखाया, समाज की सेवा करना भी सिखाया। कुल मिलाकर उन्होंने कर्म योग सिखाया। फिर गीता के नायक कृष्ण ने आकर फिर हमें कर्म योग की प्रेरणा दी। और मैं आप सब लोगों को कर्म योग की प्रेरणा देते हुए कहूंगा, 12 खड़ी में क पहले आता है और ख बाद में आता है। क कहता है पहले करो और ख कहता है उसके बाद खाओ। कर्म योग से जी मत चुराओ। कहीं अगर किसी की शादी में भी चले गए ना, सीधा जाकर के थाली उठा करके खड़े मत हो जाना, पहले वहां आधे घंटा सेवा देना, पहले वहां आधे घंटा सेवा देना। कर्म योग किए बिना कहीं भी खाना हमारे लिए पाप हो जाए, फोकट का खाना हमारे लिए पाप हो जाए। किसी भी स्वामी वात्सल्य में जाओ, कहीं भी जीमण में जाओ ना, सीधा जाकर के घर सिगड़ी सब परिवार पहुंच गए, एक साथ दस जाओ, प्रेम से जाओ, या तो मेहनत करके वहां पर चुकाओ या वहां जाकर के ग्यारह सौ की रसीद कटा करके वहां से निकलो। लोग बेटे आते हैं जीम जिमा करके और सब माल ठोक करके चले जाते हैं, कचरा कचरा सारा और कर जाते हैं। फोकट का खाना छोड़ो। ये समाज में फोकट वारियों की जो व्यवस्थाएं हो गई है उसे उठा करके डस्टबिन में डालो। हर आदमी एक्टिव बने, हर आदमी समर्पण करे।